सबसे पहली जो समस्या वैवाहिक जीवन में आती है कि जब आप होरोस्कोप देखते हैं, जब आप kundli देखते हैं, तो आपको रिफ्लेक्ट होता है, आपको दिखाई देता है कि इस आदमी के दो शादियों के योग हैं या दो शादियों की संभावनाएँ हैं। दो शादियों के योग कब बनते हैं और अगर kundli में दो शादियों के योग हैं तो कैसे इससे निपटा जाएगा। पहले ये समझते हैं कि दो शादियों के योग बनते कैसे हैं। देखिए, महिलाओं की kundli में अगर बृहस्पति खराब हो, कमजोर नहीं, याद रखिए कमजोर बृहस्पति और खराब बृहस्पति में अंतर है। अगर महिलाओं की kundli में बृहस्पति खराब हो तो दो विवाह निश्चित रूप से बन जाते हैं, दो विवाह के योग बन जाते हैं। पुरुषों के लिए ये काम दो ग्रह करते हैं, एक करता है जुपिटर बृहस्पति स्वयं और दूसरा करता है शुक्र। यानी पुरुषों की kundli में दो विवाह की जो संभावनाएँ हैं वो शुक्र भी बनाता है और बृहस्पति भी बनाता है। शनि, राहु या मंगल का प्रभाव अगर विवाह के भाव पर हो, यानी विवाह से अगर शनि राहु का संबंध हो, मंगल शनि का संबंध हो, मंगल राहु का संबंध हो, तो भी दो शादी के योग बन जाते हैं। ऐसा देखा गया है कि अगर kundli का सही मिलान नहीं हुआ, यानी अगर kundli अच्छी तरह से नहीं मिलाई गई, ग्रह मैत्री नहीं देखा गया, भकूट दोष नहीं देखा गया, ग्रह मैत्री सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो देखी नहीं गई और शादी कर दी गई तो kundli गलत मिलने की वजह से भी कभी-कभी दो शादियों के योग बन जाते हैं। अब मान लिया कि आपकी kundli में दो शादी के योग हैं और आप इससे बचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ऐसा उपाय किया जाए कि भाई मेरी एक ही शादी जिंदगी भर बढ़िया से चले, मुझे दूसरी शादी करने की नौबत ना आए। देखिए, ऐसी दशा में पति पत्नी को नियमित रूप से भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। बहुत सरल सा काम है, शिव पूजा वैसे भी बहुत सरल है। एक लोटा जल शिव जी को चढ़ाएँ और नमः शिवाय का जप पति पत्नी करें अगर रेगुलरली, तो दो विवाह के योग भंग हो जाते हैं। इसके अलावा हर सोमवार को सफेद वस्तुओं का दान भी करना चाहिए। ऐसा करने से भी दो विवाह के योग जो है वो कमजोर हो जाते हैं। या तो अपने बेडरूम में सफेद फूल लगाइए, उससे फायदा होगा कि आप एक गुलदस्ता या गमला रख दिए, उसमें रोज आप वाइट फ्लावर लगाते हैं, रोज बदलते हैं। और नहीं तो सफेद फूलों का चित्र, एक सीनरी या एक फोटो जिसमें सफेद फूल हों, ऐसा चित्र या ऐसी सीनरी भी अगर आप अपने बेडरूम में लगाते हैं तो इससे ग्रह थोड़े पॉजिटिव होंगे, ग्रह थोड़े बेहतर होंगे, वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी और पति पत्नी के जीवन में जो दो विवाह की संभावनाएँ बनी हुई हैं वो संभावनाएँ समाप्त हो जाएँगी।
दूसरी समस्या है वैवाहिक जीवन में तीसरे का प्रवेश। बहुत कॉमन है आजकल, बहुत सारी कुंडलियां हम लोग देखते हैं, आती हैं हमारे पास, आप लोग बहुत सारे मेल भी करते हैं। महिलाएं लिखती हैं कि मेरे पति का कहीं अफेयर चल रहा है, या पति लिखते हैं कि भाई मेरी पत्नी के जीवन में कोई और है। ये वैवाहिक जीवन में तीसरे का प्रवेश भी बहुत होता है और ऐसा होने से भी वैवाहिक जीवन खराब हो जाता है। और बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि पत्नी को भी रखे हुए हैं और वैवाहिक जीवन में किसी दूसरे को भी रखे हुए हैं, तो मामला जरा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो अगर वैवाहिक जीवन में तीसरे का प्रवेश है तो होता क्यों है, और अगर पति के जीवन में कोई और आ गई है या पत्नी के जीवन में कोई और आ गया है तो कैसे इससे निपटें, इसे बेहतर कैसे करें। वैवाहिक जीवन में तीसरे के प्रवेश के पीछे जो ग्रह होता है वो होता है राहु। आमतौर पर राहु की वजह से ही लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में जाते हैं। राहु व्यक्ति के जीवन में असंतोष पैदा करता है, डिससेटिस्फैक्शन, कि पत्नी को पति से जो प्रेम मिलना चाहिए, जो अट्रैक्शन मिलना चाहिए वो नहीं मिलता, वो भटक जाती है। या पति को पत्नी का जो सपोर्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिलता, वो भटक जाता है। क्योंकि राहु जो है ना वो जीवन को सेटिस्फाई नहीं रहने देता। नतीजा ये होता है कि आदमी तीसरे तरफ झुक जाता है और किसी अन्य व्यक्ति की ओर चला जाता है। अगर शुक्र की वजह से ऐसा हो रहा हो तो प्रॉब्लम कुछ नहीं होती है, व्यक्ति का चरित्र कमजोर होता है। यानी अगर राहु करे तो actually there is a problem, लेकिन अगर शुक्र ऐसा कर रहा है तो इसका मतलब कि व्यक्ति का चरित्र कमजोर है, जिस वजह से ऐसी दिक्कत आती है। अगर kundli में बृहस्पति ठीक है और मान लिया कि आप भटक भी गए, तो बृहस्पति के ठीक होने पर व्यक्ति एक दिन रास्ते पे चला आता है, इस समस्या से बाहर निकल आता है। अब मान लीजिए कि आपकी पत्नी का कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है या आपके पति का कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, तो ऐसी दशा में अगर पत्नी का है तो पति उपाय करेंगे, पति का है तो पत्नी उपाय करेंगी। क्या उपाय करेंगे? ऐसी दशा में नियमित रूप से मधुराष्टक का पाठ करना चाहिए। भगवान कृष्ण के सामने बैठ करके रोज सवेरे अधरम मधुरम वदनम मधुरम मधुराधिपतेरखिलम मधुरम मधुराष्टक का पाठ जरूर करना चाहिए। हर शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। और अपने बेडरूम में जो नॉर्थ की वॉल है, जो उत्तर दिशा की दीवार है, वहां पर पति पत्नी का एक ज्वाइंट फोटोग्राफ लगाना चाहिए, इससे भी लाभ होगा। और जहां तक संभव हो घर में मांस मदिरा का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर घर में ज्यादातर मांस मदिरा का प्रयोग होगा तो राहु एक्टिव होगा, और अगर राहु एक्टिव होगा तो marital life में प्रॉब्लम आएगी।